नमो नमः। अब हम पंचम अंक का अध्ययन प्रारंभ करेंगे। जैसा कि आपको प्रारंभ में बताया था कि इस नाटक का नामकरण पंचम अंक के स्वप्न दृश्य के आधार पर किया गया है और यहाँ पर हम उसी कथा भाग को यहाँ पढ़ेंगे जहाँ राजा के मन में, जिसका हमने चतुर्थ अंक में देखा कि उसके मन में कहीं ना कहीं आशा है कि वासवदत्ता जीवित है, वो इस बात को स्वीकार नहीं कर पा रहा कि वासवदत्ता मृत्यु को प्राप्त हो गई है और उसी का एक प्रकार से कहना चाहिए विश्वास होना कि नहीं वास्तव में वासवदत्ता जीवित है और उस अपने इस निर्णय के ऊपर एक प्रकार से उसको पूर्ण विश्वास भी हो जाता है। और साथ ही साथ पद्मावती का वहाँ पर जो आगमन है, जिस प्रकार से उसका व्यवहार है और उसके प्रति भी उसके मन में जो प्रेम है, उसका परिचय हमें इस कथा भाग में मिलता है। अभी तक हमने जो पढ़ी कथा, तो उसमें जो अंक का प्रारंभ होता है, क्योंकि यहाँ पे गद्य भाग आपको इस पे नहीं पढ़ा रहे, लेकिन एक कथा का सूत्र बना रहे, घटनाओं का जो एक परस्पर तारतम्य है, तो इसलिए थोड़ी थोड़ी कथा बीच में बताते चलते हैं। तो इस अंक का जो प्रारंभ होता है तो पद्मिनिका के प्रवेश से, जो पद्मिनिका और मधुकरिका दो पद्मावती की जो दासियां हैं, उनके परस्पर वार्तालाप से होता है कि पहले वो आती हैं मंच पर और वो इस बात की सूचना देती हैं कि पद्मावती अस्वस्थ है, उसकी बहुत तीव्र शिरोवेदना हो रही है और वही ये कहती हैं कि इस समय राजकुमारी जी के अस्वस्थ होने का समाचार वासवदत्ता के लिए, जो वहाँ पे अवंतिका के नाम से रह रही है, उसको बता दो और केवल इतना कहने मात्र से ही वासवदत्ता पद्मावती के पास आ जाएगी। उनकी बातचीत करने से उनकी शिरोवेदना दूर हो सकती है। वो ये भी परिचय देती है कि सूचना देती है कि उसकी जो शैया है, उसके जो सोने का लिए स्थान बनाया गया है, वो समुद्र गृह में लगाया गया है ताकि वहाँ का वाता जो वातावरण है उसमें शीतलता है। और ये कह कर के वो एक प्रकार से उसको निर्देश दे करके मधुकरिका कहती कि चलो ठीक है, तुम भी कहो। और उसे फिर वो आर्यवसंतक को देखती पद्मिनिका कि ताकि राजा यानी कि महाराज उदयन को भी पद्म, पद्मावती के अस्वस्थ होने का समाचार दे सके। और राजा को जब ये सूचना मिलती है कि पहले तो वासवदत्ता के वियोग से वो व्याकुल है और जब उसको सूचना मिलती है कि पद्मावती अस्वस्थ है तो इससे राजा और भी अधिक व्याकुल हो जाता है, कातर हो जाता है, क्योंकि उसके मन में एक प्रकार ये एक अनहोनी को लेकर के उसका हृदय आशंकित होता है कि वासवदत्ता तो पहले ही मर गई और अब इससे मेरा विवाह हुआ है तो ये भी अब अस्वस्थ हो गई है। तो एक जो अनहोनी आशंका है उसके मन में एक कि उससे भी कहीं मेरा वियोग ना हो जाए, तो उसका हमें यह परिचय मिलता है कि राजा कहता है कि श्लाघ्याम अवंती नृपते सदृशीं तनुजाम कालक्रमेण पुनर्आगत दारभारा लावाण के हुतवहेन नतांग यष्टिम ताम पद्मनीम हिम हतामिव चिंतयामि। क्यों कहता है कि श्लाघ्याम अवंती नृपते सदृशीं तनुजाम कालक्रमेण पुनः आगत दारभारा। कालक्रम से अर्थात समय का जो चक्र चलता है, जो पहिया चलता है, तो कहते हैं उसके उस कालक्रम से पुनः आगत दार भारा, पुनः आगत दार भारा अर्थात मुझ पर पुनः पत्नी के भरण का भार आ गया है, अर्थात मेरा विवाह हो चुका है तो पुनः स्त्री का भार या उसका उत्तरदायित्व, भार से तात्पर्य यहाँ पे उत्तरदायित्व से कि पुनः पत्नी का उत्तरदायित्व मुझ पर आ पड़ा है और इसी कारण से मैं लावाण के हुतवहीन हतांग यष्टि, लावाण की लावाणक गांव में जिसकी हुतवहीन, हुतवह कहते हैं अग्नि को, तो अग्नि के द्वारा जिसका शरीर जल गया था, जो मृत्यु को प्राप्त हो गई थी, ऐसे ही अवनी नृपति सदृशीम, अवनी नृपति अर्थात वासव दत्ता, अवनी अवंती का जो राजा है उसकी तनुजाम सदृशीम, उसकी जो पुत्री थी उसी के समान हिम हताम पद्मनीम इव चिंतयामि, कि उसी के समान ये पद्मावती भी पुनः हिम हताम हिम से द्वारा मुरझाई हुई। हिम के कारण अर्थात जो सब प्रकार से प्रशंसनीय भी है, ऐसी हिम हताम पद्मनीम इव। हिम हताम, हिम माने जो है बर्फ है, तो हिम के द्वारा कुमलाई हुई, अर्थात उस जो रात्रि में एक उस पर एक तह जम जाती है बर्फ की, उसकी शीतलता से जो कुमला जाती है, पद्मनी अत्यंत कोमल होती है, तो उससे कुमलाई हुई राजकुमारी वासवदत्ता के समान ही मैं उस को याद करता हूँ। अर्थात जो एक प्रकार से जो वासवदत्ता के दुख से अभी उबर नहीं पाया है यहाँ पे राजा, तो कहते हैं कि वो अवंती राजतनिया जो अपने श्लाघ्याम, यहाँ पे आया है श्लाघ्याम अर्थात जो अत्यंत प्रशंसनीय थी, ऐसे अपने गुणों के अनुरूप ही उस वासवदत्ता को मैं जो हिम से कुमलाई हुई कमलनी की भांति आज भी उसको मैं चिंतयामी, उसको याद करता हूँ। तो यहाँ पे पद्मनी जो पद आया है तो यह से द्वारा जो है एक प्रकार से जो पद्मावती है उसका यहाँ पे एक निर्देश कर दिया गया है कि जिस प्रकार से हिम से आहत हुई, हिम से कुमलाई हुई पद्मनी यानी कमलनी होती है, उसी प्रकार से उस अवंती राजतनया अर्थात वासवदत्ता का मैं चिंतन करता हूँ। तो यहाँ पर उसका जो वासवदत्ता के प्रति प्रेम है, तो इसीलिए वो कह रहा है कि मुझ पर पत्नी का भार तो आ गया है, लेकिन अभी मैं वासवदत्ता के दुख से उबर नहीं पाया हूँ, क्योंकि उसकी देहयष्टि तो जो है, उसका जो देह है वो तो अग्नि के द्वारा लवाणक गांव में भस्म कर दी गई, लेकिन उसको आज भी मैं याद करता हूँ, जैसे हिम से कुमलाई हुई कमलनी होती है, उसी प्रकार के गुणों वाली उसको मैं आज भी स्मरण करता रहता हूँ। तो यह उसका जो उस अगाध प्रेम है, उसके प्रति एकनिष्ठ प्रेम है राजा का, वो यहाँ पर प्रकट होता है। तभी विदूषक आके कहता है कि महाराज शीघ्रता करें आप, क्योंकि यहाँ पर इसका जो कथानक बुना गया है या ये इस घटना का जो संयोजन किया गया है, तो वो उसमें उद्देश्य है कि राजा वासवदत्ता के दुख से उबरे और पद्मावती के प्रति अपने उत्तरदायित्व को समझे। तो यह कहता है कि राजा कहता है क्या हुआ, किस लिए शीघ्रता करने को कह रहे हैं? तो विदूषक बताता है कि महारानी पद्मावती शिरोवेदना से पीड़ित है। तो अब वो पूछता है उससे कि किसने कहा, तो कहता है पद्मिका ने कहा। तो अब ये सुनकर के राजा और भी अधिक दुखी हो जाता है, कहता है कि ये तो बड़ा ही दुख का विषय है। रूपश्रिया समुदिताम गुणतश्च युक्ताम लब्ध्वा प्रियाम मम तु मंद इवाद्य शोका पूर्वाभिघात सरुजो अपि अनुभूत दुखम पद्मावतीम अपि तथैव समर्थयामि। कि यहाँ वो कह रहा है कि रूपश्रिया समुदिताम गुणतश्च युक्ताम, कि वो पद्मावती कैसी है, रूपश्रिया रूप रूप और श्री से जो युक्त है, ऐसे गुणों वाली वो लब्ध्वा प्रियाम मम तु मंद इवाद्य शोका, तो ऐसी पत्नी को प्राप्त करके, प्रिया को प्राप्त करके, ऐसी पद्मावती को प्राप्त करके, पत्नी के रूप में उसे स्वीकार करके मेरा जो शोक है वो कुछ मंद हो गया था, कुछ कम हो सा होने लगा था, लेकिन पूर्वाभिघात सरुजो अपि अनुभूत दुख पद्मावतीम अपि तथैव समर्थयामि। और जो मेरा शोक थोड़ा अभी कम हुआ था, उस दुख से मैं थोड़ा उबर रहा था, तो उस प्रकार का दुख का अनुभव करने वाले पूर्वाभिघात अर्थात पूर्व अभिघात, जो पहला आघात था, उससे जो पीड़ित था मैं सरुजः, जो रुग्ण था अर्थात उससे जो पीड़ित था, अब मैं पद्मावती को भी उसी के समान अपि अनुभूत दुख अर्थात उसी प्रकार के दुख का अनुभव करने वाला मैं अब पद्माम, पद्मावतीम अपि, पद्मावती को भी तथैव समर्थयामि। उसी प्रकार से विचार कर रहा हूँ कि अगर कहीं ये भी वासवदत्ता के समान मृत्यु को ना प्राप्त हो जाए। तो कैसी है वो रूपश्रिया समुदिता? रूप रूपी श्री से, अर्थात रूपश्री से, यहाँ पे रूपश्रिया अर्थात जो उसकी सम, वैभव है, जो उसके श्री, उसकी जो शोभा है तो रूपश्रियाम रूप रूपी संपत्ति से रूप ही जिसकी संपत्ति है तो रूप रूपी संपत्ति और कैसी है? गुणतश्च युक्ता। गुणों से जो युक्त है, ऐसी पत्नी को प्राप्त करके मेरा शोक कुछ मंद हो गया था। पूर्वाभिघात सरोजो तो पहले आघात से पूर्व अभिघात, जो पहला आघात था अर्थात वासवदत्ता की मृत्यु का जो आघात था अनु, अपि अनुभूत दुख तो पहले ही मैंने उस दुख को प्राप्त कर रखा है, अनुभव कर रखा है। पद्मावती मपि, अब पद्मावती भी कहीं उसी प्रकार से मृत्यु को ना प्राप्त हो जाए, इस प्रकार से मैं विचार कर रहा हूँ। अर्थात पद्मावती के बारे में वो आशंकित हो जाता है और पूछता है कि वो कहाँ है। तो यहाँ पर भी हम उसका जो उदयन का एक उदात्त रूप देखते हैं कि किस प्रकार से वो वासवदत्ता के प्रति अत्यंत प्रेम से युक्त होने पर भी यहाँ वो पद्मावती के प्रति भी उसके मन में जो एक प्रणयांकुर विकसित हो रहा है, फूटा है, तो उसके जो प्रेम का अंकुर है उसको वहाँ पे भी उसके प्रति जो उसका आकर्षण है वो दिखाई पड़ता। आकर्षण यानी कि उसको अभी इस बात से वो पूर्ण रूप से स्वीकार नहीं कर पाया है, लेकिन धीरे धीरे वो पद्मावती की ओर आकर्षित हो रहा है या उससे प्रेम करने लगा। इस बात का अनुभव उसे कब होता है? जब उसे पद्मावती के रुग्ण होने का, अस्वस्थ होने का समाचार मिलता है। तो जब हम किसी से बहुत प्रेम करते हैं तो उसके किसी प्रकार की पीड़ा को सुनकर हम व्याकुल हो जाते हैं, तो वो उस प्रेम का सूचक है। तो यहाँ पर जो छंद है वो वसंत तिल का है, और क्योंकि पूर्वाभिघात सरोजा यह जो कहा गया है कि पहले ही आघात का जो मैं दुख का अनुभव कर रहा हूँ, तब उसको भी तो वहाँ एक कारण बताया गया है, तो काव्यलिंग अलंकार है कि उसका कारण बता रहा है क्योंकि पहले इस आघात को सह चुका हूँ, उस दुख का मैं अनुभव कर चुका हूँ, और अब पद्मावती को भी उसी प्रकार से मैं विचार कर रहा हूँ। इसके पश्चात जब राजा को पता लगता है तो वो विदूषक उसको सूचना देता है, बताता है कि समुद्र गृह में उसकी विश्राम का स्थान जो है, समुद्र गृह में उसकी शैया बिछाई गई है, वहाँ वो विश्रांति के लिए स्थान निश्चित किया गया है। तो राजा कहता है ठीक है, मैं भी वहीं चलता हूँ। तो विदूषक कहता है ठीक है, आप आइए। और क्योंकि इस समय थोड़ा अंधकार सा होने लगा है तो वहाँ पे क्योंकि जब कोई व्यक्ति रोगी होता है तो उसके लिए जिस स्थान का चयन किया जाए तो वहाँ पे थोड़ा सा शांति का अंधेरा, ताकि उसको किसी प्रकार की पीड़ा नहीं और ख़ास करके शिरोवेदना है तो आँख में प्रकाश नहीं, उतना रोशनी नहीं चाहिए उसको। तो यहाँ विदूषक कहता है कि ठीक है, दीपक के प्रकाश में थोड़ा स्पष्ट दिखाई पड़ने लगा कि आप ठहरिए यहाँ पर। क्यों? तो उसको ऐसा लगता है कि जो वहाँ प्रवेश द्वार है उसके ऊपर जो माला लटकी हुई है उसे उस, उससे सर्प का आभास होता है। तो राजा कहता है कि ये यहाँ पे सांप लटक रहा है जो हिल रहा है, तो इसलिए आप अभी रुक जाइए। तो राजा वहाँ पे प्रवेश कर कहता है, हंसने लगता है कि अरे तुम बिल्कुल मूर्ख है कि यहाँ पे ये कोई सर्प है। रिज्वायताम ही मुख तोरण लोलमालाम द्रष्टाम क्षितौ त्वमवगच्छसि मूर्ख सर्पम मंदा निलेन निशिया परिवर्तमाना किंचित करोति भुजगस्य विचेष्टितानि। कि अरे मूर्ख, तुम इस रिजु आयताम, रिज्वायताम, यहाँ पे रिजु आयताम हमने पहले भी पढ़ा है, जहाँ सारस पंक्ति का जहाँ वर्णन किया जा रहा है आकाश में उड़ती हुई, तो वहाँ भी उन्होंने रिज्वायताम पद का प्रयोग किया है। यहाँ भी कहते हैं रिज्वायताम, जो रिजु अर्थात कुछ सीधी और कुछ आयताकार रूप में, क्षितौ भ्रष्टाम मुखतोरण लोलमालाम, पृथ्वी पर पड़ी हुई मुख तोरण लोलमालाम, प्रवेश द्वार की जो माला है, जो वहाँ पर जिसकी सज्जा की गई है, उसको तू सर्प समझ रहा है। मंदा निलेन या परिवर्तमाना किंचित करोति भुजगस्य विचेष्टितानि। और जो माला है, या यहाँ पे स्त्रीलिंग है, माला के लिए आया है, जो माला निशी मंदाल, इस रात्रि में मंदा निलेन धीरे धीमे चलती हुई जो वायु है उसके द्वारा जो कंपित हो रही है, परिवर्तमाना इधर उधर हिल रही है, वो भुजगस्य किंचित विचेष्टितानि करोति, वो कुछ कुछ भुजग का सा अर्थात सर्प की सी चेष्टा कर रही है। अर्थात ऐसा लगता है कि जिस प्रकार से सर्प जो है थोड़ा सा सरक के चलता है, हिलता डुलता अपनी वलयाकार रूप में, तो वहाँ वो कह रहे हैं कि कुछ कुछ जो हिलती हुई सी लग रही है, तो ऐसा लग रहा है कि जो रात्रि में धीमे धीमे वायु चल रही है उससे ये माला हिल रही है और सर्प का सा आभास करा रही है कि मानो यहाँ पे सर्प लौट रहा हो। तो यहाँ पर जो विदूषक के माध्यम से ये कि वो पहले राजा को सावधान करने जाता है, इसलिए आगे है और उसको लगता है कि कहीं इससे उस माला में उसको भुजंग का अर्थात सर्प का जो भ्रम होता है उससे वो रोकता है। लेकिन राजा को क्योंकि इस पता है कि इस यहाँ पे सर्प होना इतना सहज नहीं है, वो प्रवेश करते तो वहाँ पे उनकी वीरता, उनकी निर्भीकता भी प्रकट होती है, जो उनके गुण हैं। तो वो वहाँ पर जाके देखते हैं कि अरे ये तो सर्प नहीं है, ये माला है फूलों की, जो हवा के प्रभाव से धीरे धीमे चलती हुई हवा से कुछ कुछ हिल डुल रही है और उसी से तुझे लग रहा है कि यहाँ पर नाग रेंग रहा है या सर्प कुछ कुछ यहाँ पे चलता हुआ सा तुझे प्रतीत हो रहा। मुख तोरण, मुख यानी कि जो उसका प्रवेश द्वार है, मुख तोरण उस पर तोरण के रूप में जिस माला को लगाया गया है। तो यहाँ पर वो राजा के द्वारा उनका जो गुण है वो दिखाई यहाँ पे सब प्रकट होते, निर्भीकता भी है, साथ साथ वसंतक की बात को वो कितना महत्व देते हैं या उसे उस विपत्ति से बचाना चाहते हैं, तो मित्र के प्रति उनका प्रेम भी यहाँ पर प्रकट होता है। तो यहाँ पे भ्रांत अपनुति अलंकार है, क्योंकि यहाँ पे राजा उसका निराकरण कर देते हैं, उसको सर्प की भ्रांति होती है विदूषक को, लेकिन राजा के द्वारा उसका निराकरण कर दिया गया है, तो इसलिए यहाँ पे शंका का निवारण करने के कारण यहाँ भ्रांतापनुति अलंकार है। यदि भ्रम बना रहे तो वहाँ पे भ्रांतिमान हो जाता है। तो यहाँ पे फिर विदूषक कहता है हाँ आप ठीक कह रहे हैं कि ये सर्प नहीं है, लगता है पद्मावती यहाँ का चला चली गई है। तो राजा कहता है लगता है आई नहीं है। कहते आपको कैसे लगता है? अब यहाँ पर जो उनकी बातचीत है वो एक प्रकार से अनुमान कर रहे हैं कि किस प्रकार से पद्मावती वहाँ पे आई है अथवा नहीं आई है, वो इस बात का यहाँ अंदाज़ा लगा रहे हैं। जो वहाँ की सारी सज्जा है, जिस प्रकार के उपकरण जिस प्रकार से उनको दिखाई पड़ते हैं, जो सामान दिखाई पड़ता है, उसके आधार पर वो अनुमान कर रहे हैं। तो कहते हैं शैया, वो बताता है, उसका कारण बताता है कि शैया न अवनता तथा आश्रित समाना व्याकुल प्रच्छदा न क्लिष्टम ही शिरोपधानमम्लम शीर्षाभिघात औषधै रोगे दृष्टि विलोभनम जनयितुं शोभा न काचित् कृता प्राणी प्राप्य रुजा पुनर्न शयनं शीघ्रं स्वयं मुञ्चति। तो जो तर्क देता है वो बड़े स्वाभाविक हैं, सहज है, जिसके आधार पे हम सहज ही अनुमान करते हैं कि यहाँ पर कोई व्यक्ति बैठा है अथवा नहीं बैठा है। तो वो कहता है कि शैया न अवनता तथा आश्रित समा न व्याकुल प्रच्छदा, क्योंकि शैया न अवनता, जो शैया जो उसके लिए बिस्तर लगाया गया है वो दबी हुई नहीं है, क्योंकि यदि कोई व्यक्ति लेटता है बैठता है तो वो स्थान वहाँ से जो उसकी जो गद्दा है उसके लिए लगाया गया है वो वहाँ से दब जाती है। तो कहता है शैया न अवनता, कि ना तो यहाँ पे जो शैया है, बिछौना है या उसको हम बिस्तर कहें, कि वो ना तो दबा हुआ है तथा आश्रित समान, ना ही वहाँ पर वो सिकुड़ा हुआ है, कोई बैठता तो चादर सिकुड़ जाती है, वैसे ही समान रूप से फैली हुई है, बराबर फैली हुई है, ना व्याकुल प्रच्छदा और ना ही वहाँ से सिकुड़ी हुई है, अर्थात जैसी बिछाई गई है वैसी की वैसी दिखाई पड़ रही है, ना तो वो सिकुड़ी है ना दबी हुई है, ना क्लिष्टम ही शिरोपधान ममलम शीर्षाभिघात औषधि, और ना ही यहाँ पे जो उसने तकिया रखा हुआ उपधान है तो वो तकिया भी जो है वो बिल्कुल स्वच्छ है, अमलम अमलम शिरोपधानम, वो भी बिल्कुल स्वच्छ है, निर्मल है। शीशा विघात औषधि न क्लिष्टम, शिरो वेदना में लगाई जाने वाली औषधियों से वो मलिन नहीं हुआ है। शीशा विघात औषधि, शीश अर्थात शिरो वेदना में जिन औषधियों का तेल इत्यादि का प्रयोग किया जाता है उसके कारण वो मलिन नहीं हुआ है, बिल्कुल स्वच्छ बना हुआ है। रोगे दृष्टि विलोभने जनयितुम शोभा न काचित कृता। और जब व्यक्ति रोगी होता है तो उसके नेत्रों को जिससे शांति पहुँचे तो वहाँ पर उस प्रकार की साज सज्जा की जाती है। तो रोगे दृष्टि विलोभनम जनयितुम, तो रोग में दृष्टि को आकर्षित करने के लिए, उसको सुकून देने के लिए, शांति देने के लिए जिस प्रकार की साज सज्जा की जाती है वो भी यहाँ पर नहीं की गई है। प्राणी, और उससे भी बड़ी बात वो कहता है, प्राणी प्राप्य रुजा पुनर्नशयनम शीघ्रम स्वयं मुंचति। और जो व्यक्ति रुग्ण हो, प्राणी रुजा, जो रुग्ण प्राणी है, वो शयनम प्राप्य, यदि उसको बिस्तर मिल जाए तो पुनः स्वयं शीघ्रम न मुंचति, तो वो शीघ्र ही स्वयं उठ करके वहाँ से नहीं जाता है। तो ऐसा लगता है कि वो यहाँ पर अभी आई ही नहीं है पद्मावती, अभी उस, इसलिए यहाँ पे उसके लिए जो कुछ भी यहाँ पे तैयारी की गई है, उसके विश्रांति के लिए जो कुछ भी रखा गया है सामान, वो वैसा का वैसा ही है, शैया वैसी की वैसी है, उसकी चादर सिकुड़ी भी नहीं है, दबी भी नहीं है, उसका जो तकिया है वो भी बिल्कुल स्वच्छ है, उस पर किसी प्रकार की औषधि की कारण वो मलिन नहीं हुआ है, किसी प्रकार की उसके अंदर गंध नहीं है, और ना ही जो नेत्रों को आनंद पहुंचाए, शांति पहुंचाए, सुख दे, ऐसी शोभा यानी कि साज सज्जा भी यहाँ पे दिखाई नहीं पड़ रही। और जो व्यक्ति इतना रुग्ण हो वो इतनी शीघ्रता से उठ करके स्वयं यहाँ से नहीं जा सकता, क्योंकि उसको उस समय वहाँ पे विश्राम करना, आराम करना, लेटना उसके मनोनुकूल होता है, उसमें उसको आराम मिलता है। तो यहाँ पर भी जो हेतु तृतीया रुजा जो कहा गया है, तो हेतु के कारण यहाँ पे तृतीया विभक्ति हुई है। और यहाँ पर राजा का अंदर जो उसकी तार्किकता है कि किस प्रकार से वो एक अनुमान लगा लेता है, तो इससे ये भी प्रकट होता है कि राजा यहाँ पर यद्यपि वासवदत्ता के प्रेम में पड़ करके वो उसके प्रति आसक्त तो हुआ है, लेकिन उसकी बुद्धि में किसी प्रकार की विकृति नहीं है, अथवा दुख में उस पर इतना हावी भी नहीं है कि उसके सोचने समझने की जो शक्ति है उसका वो हरण कर ले या उसको दबा दे। तो राजा कहता है कि हाँ चलो ठीक है, आप यहीं बैठ करके थोड़ी देर यहाँ पर उसका प्रतीक्षा करिए। तो अब इस ये जो है शैया नावनथता, इसमें शार्दुल विक्रीडित छंद है और अनुमान अलंकार है, क्योंकि अनुमान ही कर रहा है तो अनुमान अलंकार है।
अब इसके पश्चात विदूषक फिर कहता है कि आप यहाँ बैठिए तो वहाँ पर वो बैठने लगता है तो कहता है, ठीक है, मुझे नींद आ रही है तो आप मुझे कोई कथा सुनाइए। तो विदूषक एक प्रकार से अपनी जो एक उसकी शैली है जिसके द्वारा कि वो कुछ ऐसी हरकत करता है या ऐसी बातचीत करता है जिसमें हम ये नहीं कह सकते कि वो बिल्कुल सीधी सादी सी बात है। उस, इसका उद्देश्य होता है कि माहौल को हल्का बनाने के लिए, कथा में एक प्रभाव बनाए रखने के लिए बीच बीच में परिहास भी होता चले ताकि वातावरण बोझिल ना हो। तो राजा कहता है कि ठीक है, आप मुझे कथा सुनाइए। तो फिर वो सुखाने चलता है कि हाँ बहुत पहले एक उज्जैनी नाम की नगरी थी। तो राजा को उज्जैनी के नाम से फिर वासवदत्ता की स्मृति हो आती है। तो कहते हैं कि इस अच्छा तो उज्जैनी नाम की तो कहते हैं अच्छा आपको ये अच्छी नहीं लग रहा हो क्योंकि उसको बड़ी शीघ्रता से समझ में आ रहता है कि हाँ मैंने कुछ गलत कर रहा हूँ। तो कहता है कि अच्छा आपको ये पसंद नहीं है तो मैं दूसरी कथा सुनाता हूँ। तो राजा कहता है, नहीं, ऐसी बात नहीं है कि मुझे ये कथा पसंद नहीं है, लेकिन स्मरामि अवंत्याधिपते सुताया प्रस्थान काले स्वजनम स्मरन्त्या बाष्पं प्रवृत्तं नयनान्तलग्नं स्नेहात् ममेव उरसि पातयन्त्या। कि जब प्रस्थान काले स्वजनम स्नेहात्, कि जब आप उज्जैनी का नाम लेते हैं तो मुझे अवंती राजतनिया वासवदत्ता का स्मरण हो आता है कि किस प्रकार से जब वो वहाँ से निकल रहे थे प्रस्थान काले, जब वो मेरे साथ वहाँ से निकल रही थी तो स्वजनम स्नेहात तो अपने स्वजनों के, उसके जो माता पिता परिवार वाले हैं, बंधु बांधव के स्नेह के कारण उनका स्मरण करते हुए प्रवृत्तम नयनांत लग्नम बाष्पम, नैनों की कोर पर लगे हुए नेत्रों की कोर से निकलने वाले अश्रुकणों को ममेव उरसी पातयंत्या, मेरे ही वक्षस्थल पर गिराती हुई उस अवंत्याधिपते सुताया स्मरामि। उस अवंती राजतनिया वासवदत्ता को मैं स्मरण करने लगता हूँ। तो मुझे वो दृश्य याद हो आता है कि जब हम वहाँ से निकल रहे थे उस समय बिना बताए, क्योंकि बिना अनुमति के विवाह किया था, हम चुपचाप वहाँ से निकले थे। तो ऐसी स्थिति में जब वो अपने परिवार से बिछुड़ रही थी और उनका स्मरण भी कर रही थी तो उनके स्नेह के कारण कि किस प्रकार से उसने मुझ पर इतना विश्वास किया और उनसे, लेकिन उसका जो विछोह है परिवार से, उसके कारण उसके नेत्रों से जो अश्रु बह रहे थे वो मेरे ही वक्षस्थल पर गिराती हुई उस अवंतीराज कन्या का मुझे स्मरण हो आ रहा है। तो यहाँ पर भी राजा उदयन की पुनः अपनी जो एक स्मृति में जा रहा है तो बारंबार यहाँ पे जब वो वासवदत्ता का स्मरण कर रहा है तो वो संकेत देने के लिए कि वास्तव में वासवदत्ता जीवित है और वो बार बार उसका स्मरण करने लगता है। यहाँ छंद उपजाति है, उपजाति छंद दो छंदों का जहाँ पे मिश्रण होता है तो इसमें सामान्यतया इंद्र वज्रा और उपेंद्र वज्रा के मिश्रण से, मेल से ये छंद बनता है। आप सबको इसका लक्षण भी पता है। और इसी के पश्चात वो कहता है कि और उसके पश्चात भी बहुशो अपि उपदेशेषु यया माम ईक्षण ईक्षमाणया हस्तेन स्रस्तकोणे कृतम आकाशवादितम। और फिर साथ ही साथ वो स्मरण क्या करने लगता है कि उसने, क्योंकि उसको वीणा बजाना सिखाया था, जिसका पहले भी एक बार उसका उल्लेख हो चुका है कि जब दासी पद्मावती से कहती कि आप प्राण से क्यों नहीं कहती कि वो आपको भी वीणा बजाना सिखाए, तो यहाँ पर भी वो राजा उसके उस दृश्य को याद कर रहा है कि बहुशो अपि उपदेशेषु यया माम ईक्षमाणया, कि जिसके द्वारा यया वासवदत्तया, कि जिस वासवदत्ता के द्वारा बहुशो अपि उपदेशेषु, बहुत बार जब मैं उसको शिक्षा, वीणा का अभ्यास कराता था, वीणा वादन का शिक्षा देता था, तो माम ईक्षमाणया, मेरी ओर एकटक देखते रहने के कारण हस्तेन स्रस्त कोणेन, स्रस्त स्रस्त कोणेन, जिसके हाथ उंगली से मिजराब गिर गया है, ऐसे हाथ से वो बहुत बार केवल आकाशवादितम, कि शून्य में ही उसका हाथ चलता था, शून्य में ही वो वादन करती थी। तो उसका जो एक एक टक मुझको देखते हुए वो इतनी आत्मविस्मित हो जाती थी कि उसे इस बात का ध्यान नहीं रहता था कि उसकी उंगली से जो मिजराब है जिसके द्वारा बजाई जाती है, जो वाद्य बजाया जाता है, वीणा है, सितार है, तो उंगली के ऊपर एक त्रिकोण, क्योंकि उसकी आकृति त्रिकोण जैसी होती है, तो यहाँ पे क्या है स्रस्त कोणेन, कि वो मिजराब उसके हाथ उंगली से निकल जाता था और वो शून्य में ही वो वादन करती थी। और एक टक कैसे माम ईक्षमाणिया, मुझे एक टक देखती हुई, तो यहाँ पर वो उसको देखने में इतनी मुग्ध हो जाती थी कि अपनी सुध-बुध खो देती थी। और ऐसी उस वासवदत्ता का वो यहाँ पर स्मरण कर रहा है कि वीणा सिखाते समय जो निरंतर मेरी ओर देखती थी, अर्थात एक टक जब मुझे देखने लगती थी तो उस उंगली से जो मिजराब निकल जाता था उसके ऐसे हाथ से वो शून्य में ही बजाने लगती थी, उसका वो स्मरण यहाँ पर कर रहा है। तो यहाँ पर हम देखते हैं कि किस प्रकार से महाराज उदयन है वो अभी वासवदत्ता को बिल्कुल भुला नहीं पा रहे हैं। उधर पद्मावती के प्रति भी उनके मन में आकर्षण बढ़ रहा है धीरे धीरे, और उसके अस्वस्थ होने के समाचार से वो विचलित हो गए हैं। और अब वो चाहते हैं कि नहीं पद्मावती स्वस्थ रहे, लेकिन फिर भी वासवदत्ता का उज्जैनी के नाम से ही वासवदत्ता का उसके मन में जो स्मरण हो आया है उसको वो यहाँ पे प्रकट करने लगते हैं। तो जो भावी घटना है उसकी ओर संकेत मिलता है, क्योंकि वो उसका ध्यान करते करते ही सोते हैं। अभी आगे के जब दूसरा वीडियो आप देखेंगे, आगे के श्लोक पढ़ेंगे, तो वो उसका क्योंकि स्मरण करते हुए सो रहे हैं, तो वो स्वप्न का जो दृश्य है यहाँ पे बड़ा ही वास्तविक यथार्थ बन पड़ा है कि जिसे हम कहते हैं कि मनोविज्ञान में कहा जाता है कि आप जो कुछ सोचते हैं, वही आपको स्वप्न में दिखाई पड़ता है। तो वो स्वप्न दृश्य की जो सार्थकता है, वो आप आगे के वीडियो में उसके बारे में परिचय प्राप्त करेंगे।